हलो बच्चों कैसे हैं आप लोग उमीद है बढ़िया होंगे आज हम फिर इतिहास विशे लेकर आये हैं और इतिहास विशे का यह चौथा चैप्टर है भारत में राष्टवाद जो पुरा इतिहास आपका किताब है ना उसमें सबसे महत पूर्ण चैप्टर है भारत में राष्टवाद सभी दृष्टी कोन से अगर आप आगे जाकर कंपेटिशन की तयारी करते हैं तो भी और अगर आप तेंथ की बात करेंगे तो भी सबसे ज़्यादा कुश्चन यहीं पुरिस एक्ट से हम आपको किस्सा थोरा सा पहले से सुनाते हैं देखे जब आप किताब खुलिएगा ना तो किताब में इस परकार से नहीं होगा जैसे हम आपको पढ़ाएंगे किताब में होगा भारत में राष्टवाद के कारण और कारण में होगा राजनितिक कारण सम तब कोई कलाइन से दिया होगा, फिर आर्थिक करन जाएगा, तो फिर अलग से, मतलब इस भी पीछे आगे होता रहेगा, कोई घटना यहाँ, कोई घटना वहाँ, तो बच्चों को होता है confusion, हमने परियास किया है, कि एक बार इस चैप्टर को हम अपने अंदाज में आपको पढ़ा देते हैं, फिर जब चैप्टर खतम हो जाएगा, तो आप सारा question कर लीजिएगा, उमीद है हमको, फिर आप से कहेंगे, यह लिखा हुआ पर ज्यादा गौर नहीं कीजिएगा, यह तो अंतिम में हम हट जाएंगे, आप स्कीन सोट ले लीजिएगा, हाथ से नोट क target होना चाहिए, नो वो हमको सुनिए, कहानी सुनिए अच्छे से, objective का तो कोई बात ही नहीं है, बन जाएगा, लेकिन जो subjective होगा न, उस subjective में जो हम कहानी सुनाएंगे, आप उसी की मदद से लिखिएगा, शुरू करें, शुरू करते हैं, देखें, यह है 1757 पलासी का अंग्रेज का दबदबा नहीं हुआ करता था, अंग्रेज बैपार करने के लिए आये थे और बैपार करते थे, थोरा मोरा सैनिक था उनके पास, यह जो कहिएगा, किसी को proper हरा के जीते थे, ऐसा कोई नहीं था, पहली बार अंग्रेज ने अगर भारत में किसी बड़े ची परती थे रोवर्ड कलाइव, सिराज उद्दौला को अपने ही लोगों ने धुखा दे दिया, और इसके कारण सिराज उद्दौला ये धार गया, और बंगाल पर अंग्रेजों का कबजा हो गया, इसके बाद अंग्रेज अपने मन मताबिक बंगाल को चलाते रहे, उसके बाद 1764 इसमी में हुआ बकसर का युद्ध, ये बकसर पटना के बगल में बकसर है, बकसर में युद्ध भसा, बकसर के युद्ध के बाद अंग्रेज अपना पैर पसाड़ना भारत में सुरू कर दिया, क्यूं समझिएगा, बकसर के युद्ध में एक तरफ हैं अंग्रे अब सुजाव दौला इतीनों के सन्युक्त सेना था और एक तरफ अंग्रेज दोनों में फस गया और इतीनों के सन्युक्त सेना को अंग्रेज हरा दिया और अंग्रेज जीत गया बकसर का युद्ध और बकसर का युद्ध जब अंग्रेज जीता ना तो लग गया कि अब अं प्रदेश, बिहार और बंगाली तीन गो रज्जे में तो अंग्रेज का कबजा हो ही गया अब अंग्रेज अपना काम सुरू किया और अंग्रेज बढ़िया से मराथा सब जगा लगवग जीत गया समझ लीजे पंजाब उन जब सब जीत गया मद्रास तक सब लगवग पूर अब विदरोह था जो आप कहानी सुनते हैं ना वीर कुमर सिंग्की जासी की रानी लक्ष्मी बाई की नाना साहब की यह सब कहानी जितनी कहानी आप सुनते हैं यह 1857 के विदरोह की कहानी है और उसके हीरो थे मंगल पांडे उन्होंने सुरुआत की थी अंग्रेज द्वारा एक राइफल लाया गया था जिस राइफल में सूर और गाई की चर्वी से मिला हुआ ग्रीस टैप का कुछ मिला रहता था जिसे दाथ से हटाना पड़ता था अतब गोली चलती थी ये बात मंगल पांडे को पता चली और उसके बात मंगल पांडे ने विरोध कर दिया और उसने एक अंग्रेज अधिकारी को मार दिया उसके बात मंगल पांडे को फासी होती है और 1857 का विद्रोह का विगुल बज उठता है अच्छा मारकाट होता है हम लोग जीतने ही वाले होते हैं लेकिन अपने लोगों के धोखा के कारण हम लोग 1857 की करांती में कुछले जाते हैं और जो पर्थम परियास था अंग्रेजों के खिलाफ आजादी हासिल करने का वो खतम हो जाता है जब पर्थम स्वत अंता संग्राम 1857 में हुआ उसके बाद भारत पर सीधे इंग्लेंड का सासन सुरू हो गया इसका मतलब क्या है अभी तक भारत पर इस्ट इंडिया कंपनी का सासन होता था अभ इस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से सासन लेकर असीधे करेगा सासन इंग्लेंड इंग्लेंड के राजा रानी मतलब जो इंग्लेंड का राजा हम लोग का राजा वही अब जब इंग्लेंड का सासन सुरू होगा ना तो इंग्लेंड से पहले East India Company होता था, तो उसके जो head होते थे उसको हम लोग governor general बोलते थे और अब सासण होगा इंग्लेंड के द्वारा, अब इंग्लेंड के राजा या runi हमारी हैं तो रहेंगे नहीं, उतर हैंगे इंग्लेंड में, तो फिर हमारे यहां सासन कौन करेगा तो अपना एक आदमी किसी को भी इंगलेंड के राजा अपने एक आदमी को यहां राजा के तरह रखते थे वही चलाएगा पूरे भारत को उसे हम लोग कहते थे वाई सराई बारवार ये वाई सराई सब्दाएगा इसलिए हम इसकी चर्चा किये हैं अब गवर्णर जनरल को गवर्णर जनरल ना बोलके अब बोला जाएगा वाई सराई समझ गए मतलब अंगलेंड के जो राजा या रानी होंगे उनका वो चमचा अब इसके आगे कहानी शुरू होती है 1878 से यहां से आपके किताब में पूरा का पूरा कहानी दिया हुआ है 1878 इसमें एक एक्ट लगाया था भारत पर Vornicular Prace Act अच्छे से उयाद रखेगा 1878 Vornicular Prace Act अब यह Vornicular Prace Act क्या था वर्नक्यूलर प्रेस एक के तहत भारतिय भासा में छपने वाले अखवार पर परतिवंध लगा दिया था अब आपके मन में आगा क्यूं तो देखे भारत में क्या था कि कहीं कोई घटना घटती थी ना तो पेपर में छप जाता था अंग्रेज ने यहाँ अंग्रेज कहीं कुछों गलत काम किया, सोसन किया, यृध किया, सोसन तो करता ही था तो वो अखवार में छप जाता था या अखवार में कोई-कोई जो नेता थे जो चाहते थे कि हम आज़ाद हो राश्ट्रवाद वाले वो सब अखवार में खबर छब आते थे लेख लिखते थे कि हमें आजादी के लिए लरना चाहिए एक जुट होना चाहिए कैसे हम अंग्रेजों के खिलाफ लरेंगे तो अंग्रेज ने जो भारतिय भासा में अखवार था ना उस पर परतिबंध लगा दिया अब भारत के लोग उससे में बहुत पढ़े लिखे थे नहीं अंग्रेजी तो नहीं पढ़े थे या तो हिंदी उर्दू बंगला इसी सब में चलता था मराठी गुजराती अब भारतिय भासा में अखवारे नहीं छपेगा तो भारत के जो लोग हैं ज्यादातर लोग तो कम पढ़े लिखे होते हैं अरे अंग्रेजी तो बिल्कुल नहीं आता था कुछ ही लोगों को आता था तो बताइए वो अखवार कैसे पढ़ेंगे ना तो उनके अंदर राष्ट्रबाद की भावना आएगी स्वतंतता की भावना आएगी ना वो यह समझ पाएंगे कि अंग्रेज का अगला प्लान क्या है अंग्रेज ने कहां किसका कितना सोसन किय मतलब एकदम से खतम देश के बारे में कुछ जानकाड यह नहीं आएगा और यह लागू किया लॉड लीटन ने वाई सारा थे उस समय के लॉड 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 बोलेंगे न तो आपको तकलीफ होगा इसको लॉड करना पड़ता है लॉड मतलब स्वामी देखे जैसे हमारे यहां का टाइटल स्रीमान स्रीमती होता है ना उसी परकार उस समय में इंगलेन में लॉड होता था टाइटल तो इसका नाम है लॉड लीटन जिसने वर्ना कि लर प्रेस एक्ट लागू किया वाई सारा का क्या नाम है लॉड लीटन भारतिये भासा वाले अखवार पर प्रतिवंध लगा दिया अखवार छपेगा लेकिन केवल अंग्रेजी भासा में बताइए कितना आदी पढ़ पाएगा कुछ जान पाएगा देश के घटना के बारे में divij Temple Juniororient प्रियस एक्ट से बचने के लिए एक पत्रिका थी एक खवार छपता था नाम था उसका अमड़ित बजार पत्रीका ये बणगला भासा में छपती थी और यए अपना तो यह खूब परसिद्ध थी यह पत्रीका, अमरित बाजार पत्रीका, रातो रात अपनी भासा बदलने वाला अखवार, अमरित बाजार पत्रीका, किलिर है, अमरित बाजार पत्रीका, इसके बाद अगला साला यह 1889 है लिखा हुआ, 1879, हम लोग यह यह वाइज चलेंगे, तो देखिए आमस एक्ट है कि भारत के लोग जो हथियार रखते थे न तो भारत के लोग के पास जो हथियार रहेगा अम्मान ये खौँजा आ गया आप आपके मन में कुछ हो आ गया जाइए गठोक दीजे अंगरेजवाको जहां देखे गोरका आदी मार गोली पहले इसके लिए लौड लीटन ने आमस एक्ट लगा दिया अरे भाई ऐसे तो जिसको मन होगा वही न अंगरेजवाको गोली मार देगा तो उसने कहा कि भारत के लोग जो हथियार रखेंगे इस पर परतिवंद भारत के लोग हथियार नहीं रखेंगे अच्छा अंगरेज लोग रख सकते थे भारत के लोग हथियार नहीं रखेंगे तो ये है 1889 इस भी में आमस एक्ट किसके द्वारा लौड लीटन के द्वारा ये काम और ये काम दोनों लौड लीटन के द्वारा अच्छा कोश्चन पूशता है कि वरना कि उलर प्रेस एक लिखा है वरना कि उलर प्रेस एक्ट समाप्त लौड लीटन में बरा बेकार आदमी था बहुत बदमास आदमी नाम है लीटन लीटन गया है पांचपर साल के लिए रहता था बाई सराय कोम हो रहता था जाद हो रहता था उसके बाद आया लौड रीपन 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 एक अच्छा व्यक्ति इतना अच्छा था कि भारत में इतिहासकार ने उसे भारत का उधारक कहा है लौड रीपन को अस्थानिये स्वसासन का जनक आजकल जो आप देखते हैं अस्थानिये स्वसासन मतलब मुखियाव परमुख वाड मेंबर इस सब के लिए तो रीपन अच्छा वेक्ति था रीपन आया आया सबसे पहले वर्ना कि उलर प्रेस एक्ट बंद करवा दिया अठ्षारोसोब लौट मैं चार साव समझ लीजिये 1998 में लागू हुआ भिरासी में खतम कौन लौट लिटन खतम कोन किया लौड रीपन मतलब अवग कि एकवार सब हासा में छप सकता था लौड रीपन को लगा लाध कि तो गलत बात है भारत के लोगों के लिए जिस भास इहां देखिए 8089 वर्नाक्यूलर प्रेस समाप्त और इलवर्ट बिलाया एगो बिरासी एगो तेरासी यहां भी लोडर रीपन अब देखिए होता क्या था होता था कि उस समय में या तो बैपार के लिए जग रहा, पैसा रुपया के लिए मार पीट, या अंगरेज कुछ गलत काम कर दिया, सोसन कर दिया, तो भारती या अदमी अंगरेज पर केस करता था, पूरा का पूरा जत्ते था ना जज, लगवग अंगरेज था, कुछ भारती या अदमी जज था, उपर से नियम क्या था? इस से पहले, कि अगर मुकदमा किसी अंगरेज पर होगा, कौनों मुकदमा हो, अगर अंगरेज पर मुकदमा होगा, या दुन्नू पार्टी में उसकी सुनवाई कोई न कोई यूरूप ये जज़ करता अंग्रेजी ज़़ करता लॉड रीपन आये और लॉड रीपन ने इलवर्ट बिल ला दिया बहुत बिबाद हुआ इस बिल पर क्यूं जानते हैं क्योंकि इलवर्ट बिल में लॉड रीपन साहब ने कहा कि अब जो है मुकदमा के करों पर हो मतलब मुकदमा अगर अंग्रेजों पर है तयोग कर सुनवाई भारतिये जज कर सकता है नहीं समझे आप सोच कर देखिए कि एक तरफ भारतिये आदमी है एक तरफ अंग्रेज आदमी है भारतिये आदमी अंग्रेज पर क्वेश कर दिया अंग्रेज जज सुनवाई करेगा कहि और आपके पक्ष में फैसला करेगा हमेशा तो अंग्रेजे का पक्ष लेगा रिपन सहाव इसी को बदल दिये रिपन बोले नौई अब भारतिये जज़ भी सुनवाई कर सकता है इसी बिल का नाम है इलबर्ट बिल इसके समय वाईसर आइकॉन थे तो लॉर्ड रीपन देखे न लिखा है यूरोपिये लोगों के मुकदमों को भी भारतिये जज़ द्वारा सुनवाई बिवादित बिल था खुब बिवाद हुआ अंग्रेज के द्वारा अंग्रेज लोग इसका खुब बिरोध किये इतना बिरोध किये कि लॉर्ड रीपन का कारेकाल समाप्त करके अंग्रेज इंग्लेंड बुलाया गया इंग्लेंड में उन पर केस हुआ लॉर्ड रीपन पर अब बच्चों को confusion क्या होता है समझे यहाँ पर नाम है लीटन लीटन वहाँ पर रीपन रीपन दुनों सेम सेम नाम है तो आप भूल जाईएगा अच्छा हम आपसे पूछेंगे एक दू तीन चार इस चार को काम में हम लोगों के लिए अच्छा काम कौन आप आराम से बता है हम लोगके विरोध में काम हुआ यह क्या हुआ है यहाँ पर वर्ना क्यूलर प्रेस्व्र aimed समाप्त कर दिया गया यह हम लोगके लिए अच्छा काम है इल्वर्ट बिल अच्छा काम है देखे कभिह हम अच्छा काम करते हैं ना तरीबन काते है अदे कवन दिखें हुष जब अच्छा काम हो, हम लोग के लिए अच्छा काम यहां हुआ है, यहां हुआ है, तो इस दोनों करेंगे, रीपॉन, आई दुन्नु खराव काम, लोटा जैसन मुह वाला, लीटॉन, नहीं समझे, लोग ने कहते, को मुह अलटका के भई ठल लेगा, तो लोटा सनग मुह कह है, तो उसी से नाम याद रखेगा, लीटॉन, यह चारो आप साइद याद हो गया होगा, आसा नहीं है, एक दो बार देखेगा, याद हो जाएगा, अब एक महतपून जगह आते हैं, भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस, यह वही कॉंग्रेस है, जो अभी आप हाथ छाप इसमिका बिद्रोह बहुत भायनक बिद्रोह था, हम लोग गरदा छुड़ा दिये थे अंग्रेस का, पकर-पकर के कूर देते थे, अगर अपन आदमी सब धुखा नहीं देता, तो हम लोग जीत भी जाते, उसके डर से अंग्रेस सब प्लान बनाया क्या सोचा, कि कोनो ऐसा चीज बना दो ना, कि अगर इब भारतिये आदमी को गुस्सा आए, विद्रोह करने का मन हो, कोनो चीज मांगना हो, तो डिरेक्ट हम से नहीं मांगे, डिरेक्ट हमरे पर नहीं हमला कर दे, इक उनो भारतिये आदमी का गुरूप बना दो, जहां जाके वो बोले हमरा चाही हमरा चाही, आउँ आके हमरे पास बोले, इससे क्या होगा, खत्रा कम हो जाएगा, और यही पलान का फल था, भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस, अखिल भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस कहा जाता है, भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस की अस्थापना कब हुई तो 28 दिसम्बर 1880, याद हो जाएगा, 31 तारिकों अंतिम जन्वरी वाला पिक्रिक मनाते हैं, एक जनवरी मनाते हैं फस्ट जनवरी तो 28 दिसंबर तीन दिन पहले 28 दिसंबर 1880 दिन सोंबार था उसी दिन अस्थापना हुई भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रिक्स की दो तीन बार बोलिएगा तो याद हो जाएगा 28 दिसंबर 1880 संस्थापक कौन थे तो A.O. Hume ये अंग्रेज अधिकारी थे अंग्रेज अधिकारी थे रिटाइर हो गए थे तो वह भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रिक्स की अस्थापना कर दी प्लान तो समझी गए क्या था नाम याद रहेगा A.O. Hume A.O. Hume अस्थान कहां था तो देखिए पहले से फिक्स था कि ये भोगा पूना में लेकिन पूना में पलेग फैल गया पलेग बहुत खतरनाग बीमारी पलेग को काली मौत कहा जाता है मतलब आपका पलेग होगा ना तो सर ने लगता है सर के लाल लाल गिरने काला काला गिर लगता है आदंए धीरे धीर यहां से सर ना शरूँ हो जाएगा पूरा से काला काला गिरेगा इसलिए काली मौत कहा जाता है और अगर एक आदमी को हो गया और उसके बगल में कोई गया छूब उदिया उसको भी हो जागा संक्रामक बिमारी है तो एक बार जो पलेग फैल आज भी लगवा कि इलाज नहीं है लेकर आज पहले टीका लगा दिया जाता है तो पूना में पलेक फेल गया तो कौन जाता पूना पूना के जगा बंबई में रखा गया बंबई में भी कहां गोकुल दास्तेजपाल संस्कृत कॉलेज में मीटिंग रखा गया पहला पर्थम अध्याक्ष तैं कोई मीटिंग ओता है उसके अध्यक्ष होते हैं.. तो अध्यक्ष कौन थे? बेयवमेस चंधर बैनर जी..स लोज नयाब काम होगा या पुराने जमाने म में होता था ना तो लोग बरकावर का धोलक लेके जाते थे बुझाने के लिए तो आप याद रखेगा होली हुली में देखते हूँ कि डंफा बजते हुए तो उसी डंफा से याद रखेगा डफरीन मा को लॉड डफरीन अचाब पहली वार जो हुआ था बंबई में 28 दिसंबर 1885 को उस समय कुल सदसे 72 गुआये थे मातर 72 आदमी से सुरू किया हुआ संस्था था हजारों आदमी बनते गए धीरे धीरे आप पलान तो समझीए गए एक बार बोलें फिर से बारतिये राष्ट्रे को अंग्रेस की अस्थापना कब हुई 28 दिसंबर 1885 संस्थाप कौन थे यह कौन थे रिटाइड अंग्रेज अधिकारी थे कहां पर हुआ था अस्थापना था बंबई में बंबई में कहां तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसके पर्थम अध्यक्ष कौन थे बेवमेश चंद्र बेनर जी उस समय वाइसराइ कौन थे ल चिनी अमेरिका उत्री अमेरिका तो उत्री अमेरिका के इतिहास से लिहा गया है जिसमें कॉंग्रेज का अर्थ होता है लोगों का समूह इकठा जहां होता है लाला लाजबत राए आगे इनके बारे में पढ़ेंगे गरम आदमी इनका कहना था अंग्रेज से हम भीक मांग के आजादी नहीं लेंगे, छीनेंगे आजादी, ये बोले, Congress कुछ और नहीं है, Safety Wall का सिधान दिया, Safety Wall है, अंगरीजों के लिए, Safety Wall क्या होता है, आपके घर में प्रेसर कुकर होगा, प्रेसर कुकर के उपर में ठकना वाल घुस गया ना जाम हो गया तो कुकर ब्लास्ट कर जाता था तो धीरे धीरे उसमें वो सेफ्टी बॉल्व लगा दिया गया मतलब अगर कभी कोई कुकर जाम हो गया तो कुकर के फटने से पहले वो जहां पर सेफटी बॉल्व लगा रहेगा ना बॉल्व उपिघल जाएगा वो जल जाएगा असब गैस उधर से निकल जाएगा तो कुकर बलाष्ट होने से बच जाएगा तो लाला लाजबत्राई ने कहा कि अंगरेज अपने लिए एक सेफ्टी वॉल्व खो जा है कि आदमी का गुस्सा फटने से पहले इक कॉंग्रेस पर फोड़ दे तो उन्होंने सेफ्टी वॉल्व का सिध्धान दिया किसके चक्कर में तो कॉंग्रेस की अस्थापना के बारे में सेफ्टी वॉल्व का सिध्धान ये किस्सा हम लोग अभी तक पड़े हैं भारतिय रास्ट्रे कॉंग्रेस तक इसके आगे थोड़ा सा गतिविधी चलने लगा 1857 के बाद करांतिकारी गतिविजी थी गोली पे स्टॉल वाला इबंद हो गया था लगभाग धीरे धीरे सुरू हो रहा था शुरू करने में हाथ था बाल गंगा धर तिलक का, बाल गंगा धर तिलक करांती कारी को एक जगा इकठा जो करते थे न, तो पुलिस पकर लेती थी, तो बाल गंगा धर तिलक ने पलान बनाया, कि धर्म का चीज को नो होगा न, अब मेला लगाएंगे, मेला में जो मिलेंगे ना तो कोई ने पकड़ेगा डोरे धर्म के चीज में जादा डिस्टरब नहीं करता है अंग्रेज भी बहुत कम करता तो उसको लगता था धर्म के नाम पर हम कुटा जाएंगे तो इन्होंने 1893 इसमी में गनेश उत्सब शुरू किया गनेश चतुर्थी में गनेश उत्सब नहीं मनाते हैं वो और 1895 में सिवाजी उत्सब बाल गंगादर तिलक ने सुरू किया इसे करके इसमें क्या होता था कम से कम साल में दो बार एक वार गनेश उत्सब में आएक वार सिवाजी उत्सब में सब करांती कारी एक जगा मिलते थे पलान बनता था इसी के बात की घटना एक 1895 की बात की घटना आपको उनको सुनाते हैं बड़ी मारमिक घटना है दरदना घटना है पूने में फैला था पलेग आपको एक असर 1850 पहला था भाई एक बार फैल गया संक्रामक विमारी है क्या लगता है कोरोना अभी खतम हो जाएगा आप बा तो फिर पलेग जिन्दा हो जाएगा तो दूगो अंग्रेज अधिकारी थे वो पूने में घर घर जाकर पलेग की जांच करते थे तो एक जगा की घटना है कि पूने में एक घर में दुन्नू पलेग अधिकारी घुसे हैं लोगों ने मना किया कि रुख जाईए छोड़ दीजे अभी एक लेडी थी प्रेगनेंट थी और वो महिला बच्चे को जर्म दे रही थी और वो लेवर पेन में थी तो लोगों ने घर के लोगों ने मना किया कि रुख जाईए अभी नहीं कीजिए कुछ दिर बाद आप जाच कर लीजिएगा अंग्रेज अधिकारी नहीं माने जरप हो गई अंग्रेज अधिकारी जबरदस्ती पोलिस को बुला के अंदर घुसे और कहा जाता है कि उसका बाल पकर के महिला को खिचते हुए बाहर लेके आया दौरा के बाहर लेके आया बहुत कष्टदाय की स्थिती थी उसकी महिला और उसके बच्चे की मिर्तु वहीं हो जाती है और बहुत दिनों के बाद 1895 इसमी में पूने के ही दो भाई हैं दोनों भाई मिलकर पलेग अधिकारी की हत्या कर देते हैं बहुत दिन के बाद एक करांतिकारी घटना घटी थी इसके बाद सांत रहता है माहूल और एक बार और माहूल गरम होगा 1905 इसमी में ये 1885 से लेके 1905 तक का काल एकदम सांत वाला काल था 1905 में कब देश घरम हुआ एक जगा तो जब बंगाल का भी भाजन हुआ उस समय के वाईसराई थे लॉर्ड करजन और बंगाल का आप देखिएगा ना तो आज हमारे पास अभी मैप तो नहीं है डिजिटल बूर्ड है नहीं की मैप आपको दिखाएंगे बंगाल का मैप देखिएगा तो गौर से देखिएगा जो बंगला देश है न आज वो बंगला देश बंगालं हुआ करता था पहले हम लोग का पस्चिम बंगाल हम लोग का बिहार उरीसा और बंगला देशी पूरे को बंगाल बोलते थे अच्छा पस्चिम के तरफ जो बंगाल था इधर बंगला देश है उधर मुसल्मानों की संखिया जादा अब पूरव के तरफ जो बंगाल है जो हम लोग का आज बंगाल है सोरी पश्चिम के तरफ जो बंगाल है हम लोग के तरफ जो बंगाल है इधर हिंदू जादा आप पुर्वी बंगाल पश्च्मी बंगाल ने सोरी पुर्वी बंगाल के तरफ मुस्लिम जादा और अंग्रेज की निती थी फूर डालो और राज करो अंग्रेज ने एक सीमा रेखा बना दी बीच से एक तरफ पुर्वी बंगाल, एक तरफ पश्मी बंगाल पुर्वी बंगाल में मुसलिम जादा, पश्मी बंगाल में हिंदू जादा और इसे कहा गया बंगाल विभाजन जब उनसे पूछा गया कि आप ये क्यों करना चाहते हैं तो वो बोले कि बंगाल बहुत बड़ा है हमें परसासन करने में दिक्कत होती है इसी को कहते हैं बंगाल बिभाजन बंगाल बिभाजन कब हुआ? 1905 में किस ने किया? लॉर्ड करजन बंगाल को दो भाग में बाटा गया पश्चिम बंगाल पुर्वी बंगाल ये पुर्वी बंगाल जो सुन रहे हैं आप आज जो बंगला देश है ये कभी पुर्वी बंगाल ही हुआ करता था 1971 इस भी में हम लोग इसको आजाद करवा के बंगला देश बना दिये इसके बिरोध में अब हम लोग नहीं चाते थे बंगाल के लोग नहीं चाते थे कि बंगाल का विभाजन हो तो सब बिरोध किया जुलाई में घोसना कर दिया था लॉड करजन कि बंगाल का विवाजन हम अक्टूवर में करेंगे लोग विरोध करने लगे और अगस्त में अगस्त 1905 में कलकत्ता के टाउन हॉल से सब लोग एक जुट होकर एक आंदोलन शुरू किया जिस आंदोलन का नाम था बंग भंग आंदोलन मतलब बंगाल को जो चलते थे पुटे देश में अंदोलन चल रहा था बंगाल विवाजन के बिरोध में बंगाल विवाजन 16 अक्टूवर 1905 को लागू हुआ पूरा बंगाल सोक दिवस मनाया इस दिन काला दिवस मनाया ब्लैक डे हिंदू ने मुसल्मान भाईयों के मुसल्मान ने हिंदू भ आंदोलन भी चल रहा था तो स्वादेशी आंदोलन पूछे तो भी 1905, बंग बंग आंदोलन पूछे तो भी 1905, बंगाल विभाजन पूछे तो भी 1905 आदमी का नाम याद रहेगा लॉर्ड करजन अब आते हैं मुसलिम लेग, अगले ही साल 1926 1885 में कांग्रेस बना था 1926 में मुसल्मानों को एक सिकायत थी मुसल्मानों की सिकायत दिया थी कि यह कांग्रेस है न यह केवल हिंदू की बात करती है मुसल्मानों के पक्ष में बोलती ही नहीं है जबकि ऐसा था नहीं कांग्रेस में बहुत सारे मुस्लिम नेता भी थे और वो भारतियों का पक्ष उठाते थे ना कि हिंदू का ना ही मुसल्मान का तो 1926 भी दिन है 30 दिसंबर 1926 भी जगह ढाका आज बंगलादेस की राजधानी कहलाती है ढाका ढाका में आगाखां और सलिमुलाखां ज़्यादा फेमस आदवी है इन ही दोनों की अगवाई में मुसलिम लिकी अस्थापना होती है एक और बैक्ति याद रखिएगा बकर उल मुल्क इनका नाम कम ही आता है लेकिन फिर भी पढ़ रहे हैं तो पढ़ लेते हैं आगाखां सलिमुलाखां बकर उल मुल्क ये तो तीनों मिलकर 30 दिसंबर 1906 को ढाका में मुसलिम लिकी अस्थापना करते हैं और अंग्रेज का जो प्लान था फूट डालो और राज करो उसमें अंग्रेज को एक और सफलता मिलती है अब भारत में दो पार्टियां हैं हिंदू की अलग मुसलिम की अलग ऐसा मुसलिम लिका कहना था कि मुसलिम नहीं मुसलमानों के लिए बात करेगी जैसे कॉंग्रेज हिंदू के लिए बात करती है जबकि कॉंग्रेस के बहुत बरे-बरे नेता मुस्लिम हुए अध्याक्ष शुरुआते में अध्याक्ष हुए बदरुद्दीन तैयब जी मौलाना अवूल कला माजाद लंबे समय तक कॉंग्रेस के अध्याक्ष रखने वाले एक बैक्ती है सबसे लंबा समय उन्ही का रहा और यह वो कहते थे कि मुस्लिम के बारे में कांग्रेस नहीं बोलती है इसलिए हम लोग अगलग बना रहे हैं मुस्लिम लीग बच्चों हमने आज पढ़ा प्लासी का युद बक्सर का युद अठारस संताबन 1878 में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1879 में आमस एक्ट 1882 वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट समाप्त 1883 लवर्ट बिल कांग्रेस की अस्थापना 1885 फिर बाल गंगाधर तिरक्य दौरा गनेश उत्सव और सिवाजी उत्सव 1905 में बंगाल विवाजन 1905 में ही बंग बंग अंदोलन मुसलिम लिग किया स्थापना 30 दिसंबर 1906 जब हम अगले वीडियो में मिलेंगे आपसे तो कंग्रेस में सूरत फूट फिर आपको किस्था सुनाएंगे खुदी रामबोश जी का यही मुझफर पूर में जिनको फांसे मिली थी गदर पार्टी दिल्ली दरवार कामा गाटा मारू परकरन होम रूल लीग अंदोलन गांधी जी का भारत आना इन सब के बारे में अगले वीडियो में चर्चा करेंगे आसा है आप समझे होंगे या क्या दिक्कत है आपको और क्या चाहिए यह आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं हम जो पढ़ा रहे हैं इसमें अगर कोई बदलाव चाहिए तो भी आप बता सकते हैं ठीक है हम मिलते हैं अगले वीडियो में आप लोग इसका स्कीन सॉट लेके और नोट अच्छा बनाईए ठीक है धन्यवाद आप स्कीन सॉट ले लीजे